नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। CAA यानी कि नागरिकता संशोधन कानून को लेकर जहां देश भर में कई जगहों पर विरोध प्रदर्शन देखने को मिले, तो वहीं बता दें आपको कि उत्तर प्रदेश में जिस तरह से विरोध प्रदर्शन देखने को मिला, वहां पर हिंसक विरोध प्रदर्शन भी देखने को मिला, कई लोगों की जानें भी गई। वहीं अब खबर ये आ रही है कि यूपी के संभल जिले प्रशासन ने नखासा थाना क्षेत्र के 11 लोगों को नोटिस भेजा है और इसी के साथ ही प्रत्येक 50 लाख रुपए के किसी बॉन्ड पर हस्ताक्षर करें जिससे कि जिसमें ये लिखा हो कि आगे शांति बनाए रखी जाएगी। जी हाँ, बता दें आपको कि जिस तरह से CAA को लेकर विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, इन सब को ध्यान में रखते हुए और अब जो खबर आई है जिसमें बॉन्ड की बातें की गई है, जिसमें 50-50 लाख का बॉन्ड जो है बातें की गई है, इसको लेकर खबर आ रही है। बताते चले आपको कि लगभग 500 महिलाएं विरोध प्रदर्शन कर रही हैं। वहीं आपको बताते चले कि सीआरपीसी की धारा 111 के तहत नोटिस भेजा गया है, 11 लोगों को नोटिस भेजा गया है। और इसी के साथ ही बता दें आपको कि कहा जा रहा है कि अन्य 24 लोगों को अभी फिर अभी जल्द ही नोटिस भेजा जाएगा। बताते चले आपको कि यूपी में, उत्तर प्रदेश में देखा गया कई जगहों पर विरोध प्रदर्शन CAA को लेकर जो कि हिंसक भी रहे हैं और जिससे कि शांति बनाए रखी जा सके, इसको लेकर ये कदम उठाए गए हैं। जहां पर अगर CAA को लेकर बात की जाए तो जिस तरह से विरोध प्रदर्शन थमने का नाम नहीं ले रहा है, वहीं अगर बीजेपी सरकार की बात की जाए तो इस पर बीजेपी सरकार की तरफ से भी कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आ रही है, जिसमें कोई संशोधन की बातें हों या फिर वहां पर शांत कराने की बातें हों। जिस तरह से शाहीन बाग में जो विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, दिल्ली चुनाव भी चला गया, दिल्ली चुनाव में भी शाहीन बाग का मुद्दा बना रहा, CAA को लेकर मुद्दा बना रहा, लेकिन अब जो जिस तरह से यहाँ पर खबरें सामने आ रही हैं और बीजेपी सरकार की तरफ से कोई भी प्रतिक्रिया सामने नहीं आ रही है और उत्तर प्रदेश में जो कदम उठाए गए हैं, अब इसके बाद क्या CAA को लेकर जो विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं क्या वो कम हो जाएंगे? क्या ऐसे कदम उठाने के बाद CAA के जो विरोध प्रदर्शनकारी हैं क्या वो थम जाएंगे? क्योंकि अभी तक बीजेपी सरकार की तरफ से सरकार की तरफ से यहाँ पर कोई भी प्रतिक्रिया सामने नहीं आ रही है। जिस तरह से गृह मंत्री अमित शाह ने कहा था कि कोई भी चाहे कितना विरोध करे लेकिन CAA वापस नहीं होगा, तो क्या यहाँ पर जो विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं वो क्या होते रहेंगे, क्या थमेंगे नहीं? क्योंकि जिस तरह से शाहीन बाग में जो विरोध प्रदर्शन हो रहा है, जिस पर करीब एक महीने से ऊपर हो गए हैं, दो महीने होने वाले हैं और ऐसे में देखा जाए तो यहाँ पर बीजेपी सरकार जो है उन्हें कड़े कदम उठाने होंगे। हालांकि बता दें आपको कि बीजेपी सरकार ने इसको लेकर जागरूक करने के लिए कई कड़े कदम उठाए हैं, जहां पर उन्होंने रैली, रैलियों का आयोजन किया है जिससे जनता जागरूक हो सके कि CAA किसी की नागरिकता छीनने के लिए नहीं है बल्कि नागरिकता देने के लिए है। वहीं अगर बात की जाए CAA को लेकर, नागरिकता देने के लिए तो है, लेकिन अगर देश भर में nrc लागू होता है जिसमें छटाई हो जाएगी, जिसमें जनता के कई लोग इसमें शामिल नहीं होंगे, उनको लेकर अगर बात की जाए तो जो अगर मुस्लिम समुदाय होंगे तो उनके लिए फिर यहाँ पर सरकार क्या कदम उठाएगी। तमाम तरह के सवाल हैं जनता के पास, लेकिन इसके जवाब अभी तक बीजेपी सरकार नहीं दे पाई है, जबकि विरोध प्रदर्शन जो है अभी भी जारी है, लेकिन बीजेपी सरकार की तरफ से अभी भी कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आ रही है। जबकि बीजेपी सरकार का ये कहना है, जिस तरह से गृह मंत्री अमित शाह ने कहा था कि चाहे कोई कितना भी विरोध करे लेकिन CAA वापस नहीं होगा, तो यहाँ पर इसके लिए क्या परिणाम सामने आएंगे। जिस तरह से यूपी में, उत्तर प्रदेश में योगी सरकार ने जिस तरह से कदम उठाए हैं, जहां पर 50-50 लाख के बॉन्ड की बात कही गई है, इसको लेकर आपकी क्या राय है? आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएं। अपने सुझाव देना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।